अबी एक हमारे देश की एक्टर है उनका नाम है कंगना रनाउत वो सही बोल रही है कोई गलत नहीं बोल रही मर मेरे मेरा एक सवाल है उनसे छोटा सा बी-सी-सी आएगा नाम तो आपने सुना होगा कंगना जी एक बहुत ही रिच स्पोर्ट्स बॉड़ी है वोल्ड वाइड क्या आपको लगता है उनके उनका जो आज की तारिक में प्रेजिंट सेकेटरी है इस नादे केस ऑफ अप्रोच नेपोटिजम और पावर यस और नो एक जो आपको लेखिए अप्रोच नेपोटिजम और सुना है उनके वाइडो आपको लिचारदार्य वाइड नाव जाएड थां गरते हैं नोबड़ी इस केपबल अभाइड इस एड़ा इस भाइड रिच आपको लोग वहां पर अपनी पाइड बचारदार आ को डिफें So my simple question is, don't you think the people like Sunil Gavaskar or say Kapil Dev are more capable of becoming BCCI Secretary than the present one? And I can give you a guarantee of one thing. This guy who is the BCCI Secretary right now, इसको वज़न भी नही पता होगा, बॉल का कित्ता होता है. बाकी आपकी बात है ठीक है, कोई गलत नहीं कह रही हैं, मगर गलत को गलत और सही को सही बोलना, वो हर किसी के बस की बात नहीं है. मैं समझ सकता हूँ आपकी तकलीफ क्या है. और इसका जवाब दीजेगा, कि BCCI Secretary जो आज है, क्या वो capable है BCCI Secretary बनने के लिए? जो Sports Body का Annual Turnover, इसमाज भी कोई, you know, 10-15,000 crores. So, do you really think that he's capable of becoming BCCI Secretary? Yes or no? That's it. Thank you so much. नमस्कार भाईयो, मैं हूँ अनुपन्रिपार्थी, FFAR India का second YouTube channel, FFAR India Online Education को आज ही subscribe करें, मात्र 199 रुपे प्रती महीने में, पाईए how to speak correct English fluently and confidently, साथी साथ पाईए online digital marketing courses from the best of experts in the industry. समय नश्ट ना करें, आज ही subscribe करें, 199 रुपे पती महीने पेटियम करें, पेटियम करें, 9599-349269 पे, और मंथली सब्सक्रिप्शन आज ही प्राप्त करें, मात्र 199 रुपे में, समय नश्ट ना करें, पेटियम करें, जै हिंद, जै भारत! स्दोर्णने में करें, बारत!